उत्तर परदेश के मैन पूरी में 2000 रुपाई के लेन देन को लेकर विवाद हो गया जिसमें एक पक्ष ने दूसरे पर फाइरिंग तक कर दी इसी बीच इस घटना कर्म का किसी ने वीडियो भी बना लिया जिसमें गोली चलने की अवाज वह पूलिस कर्मी मोके पर मुझूत नजर आ रही हैं हालाकि पूलिस ने इस घटना में 307 जैसे धाराओं में मुकदमा पंजिकरित कर दो लोगों को हिरासत में ले लिया है पूरा मामला मैन पूरी के थाना वेवर शेत्र का है जहां बीती राद लगबग राद 10 बजे का है मात्र 2000 रुपे की लेंदेन को लेक देवेश दूबे वह हिदायत अली के बीच जगड़ा हो गया इस जगड़े ने इतना तूल पकड़ा कि सुचना पाकर पूलिस भी मोके पर पहुची प्रंतु एक पक्ष ने पूलिस की मोजूद्गी में फाइरिंग कर दी वहीं देवेश दूबे ने हिदायत अली पर फ में बिगत रात करीब 10 बजे देवेश और मुन्नू कुत्र हिदायत अली के बीच में 2000 रुपे के लेंदेन को लेकर गाली गलोज शुरू गुआ इसके बाद दोनों पक्षों से 8-10 लोग इकठे हो गया किसी दोरान मुन्नू पक्षों से किसी ने फायर कर दिया हाला कि किसी को कोई चोट नहीं है लेकिन इस प्रकरण में ततकाल थाना बेवर पुलिस के दोरा 307 IPC की धारा में और अन्य धाराओं में मुकद्मा दर्ज किया गया है यह मुकद्मा देवेश दूबे पक्ष के द्वारा दर्ज करा गया है पांच लोगों के खिलाफ मुकद्मा दर्ज है जिसमें से मुख्य मुख्य आरोपी दो लोगों को पुलिस में गिरफतार कर लिया है बाकी तीन लोगों की गिरफतारी के लिए टीम लगी है अन्य पूर्तम कारेवाही अमल में लाई जाए गी आज घराना एंड जोती गार्डन अजे बीडी बैंक्वेट एंटर्प्राइज